हेलो फ्रेंड्स, आज मैं UNBOXING कर रही हूँ विनोद की स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई की। ये ट्राई प्लाई कढ़ाई है। जनरली हम घर में एल्यूमिनियम या नॉन स्टिक के बर्तनों का यूज़ करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होते हैं। कहते हैं अंग्रेज़ आज़ादी के टाइम पे हमारे क्रांतिकारियों को जेल में एल्यूमिनियम के बर्तनों में उनका खाना बनाते थे, एल्यूमिनियम के बर्तनों में उन्हें खाना देते थे और एल्यूमिनियम के बर्तनों से जो पॉइज़न निकलता है वो स्लो पॉइज़न होता है और क्रांतिकारियों को वो स्लो पॉइज़न दे रहे थे। तो मैं धीरे धीरे एल्यूमिनियम के बर्तनों को अपने किचन से हटाकर स्टेनलेस स्टील के बर्तनों को अपने किचन में ला रही हूँ। ये एक एस एस मेटल की कढ़ाई है। एस एस मतलब इस फर्स्ट लेयर इसकी स्टेनलेस स्टील की है जो अंदर की साइड होती है, बीच में फिर एल्यूमिनियम है और थर्ड लेयर फिर इसकी स्टेनलेस स्टील की है। जो अंदर की स्टेनलेस स्टील की लेयर है वो फूड ग्रेड स्टेनलेस स्टील होता है और जो आउटर स्टेनलेस स्टील होता है वो मैग्नेटिक स्टील होता है, जिससे ये इंडक्शन फ्रेंडली हो जाता है। ये ये इलेक्ट्रिक कुकटॉप, इंडक्शन में, गैस में, सिरेमिक में, हेलोजन में, किसी भी कुकटॉप में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। फाइव ईयर की इसमें वारंटी मिल रही है आपको और ये ट्वेंटी फोर सेवेंटी मीटर की कढ़ाई है और इसकी जो कैपेसिटी है वो थ्री पॉइंट थ्री लीटर की है विद लिड। मतलब अगर हम इसका ढक्कन लगा दें तो इसके अंदर थ्री पॉइंट थ्री लीटर तक का खाना आराम से बन जाएगा। ये तीन से चार लोगों के लिए सफिशिएंट है अगर आपके घर में तीन से चार लोग हैं। एक्स्ट्रा डीप ये कढ़ाई है। तो चलिए अब हम इसकी UNBOXING करते हैं। आप इसको flipkart, Amazon किसी से भी ऑर्डर कर सकते हैं और शॉप में जाकर भी मार्केट से इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये सभी जगह बड़े इजीली बर्तनों की दुकान में आपको अवेलेबल हो जाएगी। ये इसका लिड हो गया। ये इसके साथ एक वारंटी कार्ड आया है और ये मैनुअल इंस्ट्रक्शन भी है इसी में और वारंटी कार्ड भी इसी में है। ये देखिए, ये इसमें बता रहा है कि विनोद के जो हैं और कौन-कौन से प्रोडक्ट अवेलेबल हैं। एक पतीला है विद लिड, टासला है, इस तरह से एक सॉस पॉट विद लिड भी अवेलेबल है, कढ़ाई विद लिड है कई टाइप्स की, सॉस पैन विद लिड है। अब ये यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन इसने दिए हुए हैं यूज़ करने से पहले। तो इसको यूज़ करने से पहले जब हम फर्स्ट टाइम यूज़ करें तो हल्के से गुनगुने पानी से और उसमें हल्का सा सोप मिला होना चाहिए और उससे हम इसे वॉश करने के बाद इसको अच्छे से किसी कपड़े से पोंछ लें। ये, ये कह रहा है स्टोव टॉप यूज़, इसे इलेक्ट्रिक कुकटॉप में, गैस में, हेलोजन में, ये किसी भी जगह यूज़ हो सकता है। प्री हीट इसे करें, जब भी यूज़ करें तो एक बार थोड़ा सा इसे प्री हीट करें, उसके बाद ही इसमें बटर या ऑयल लगाएं। इसको हाई हीट पे कभी भी गर्म ना करें, नहीं तो ये कढ़ाई भी ख़राब हो जाएगी और आपका जो खाना है वो भी जल सकता है। हाई हीट पर इसको नहीं पकाना है, इसका बिल्कुल ध्यान रखना है। इसको लो टू मीडियम हीट पर ही आपको रखना है। और ये जो है इसमें हम जो करछी होती है वो स्टील की या लकड़ी वाली जो आते हैं स्पैक्टुला या सिरेमिक के आते हैं, कोई भी हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये अवन में भी, अवन सेफ़ भी है, अगर आपको इसे अवन में रखना हो तो वो भी इसके लिए, उसमें भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसमें दिया है क्लीनिंग एंड केयर, इसको जो है आपको हल्के उसमें जो है यूज़ करना है, हल्के जो स्क्रबर आता है, ज़्यादा हार्श वाला स्क्रबर इस पर यूज़ नहीं करना है। ये देखिए, ये मेरी कढ़ाई है, ये बाहर से ग्लॉसी फिनिश है, नीचे से इस तरह फ्लैट एरिया है और अंदर से ये मैट फिनिश में है। नीचे से फ्लैट एरिया होने की वजह से ये आराम से, जैसे हम फर्श पर रखते हैं, कहीं पर भी रखते हैं, तो ये आराम से बैठ जाती है। ये देखिए, ये इसका लिड है और लिड में जो ये हैंडल है, इसमें विनोद का लोगो है। लोगो ज़रूर चेक करना चाहिए, इससे हमें डुप्लीकेट प्रोडक्ट नहीं मिला है, इसकी श्योरिटी हो जाती है ये। और ये देखिए, हैंडल की ग्रिपिंग भी काफ़ी अच्छी है और इसके हैंडल खाना बनाते समय गर्म नहीं होते हैं। एक्चुअली मैं इस पर खाना बना चुकी हूँ, वीडियो मैंने बाद में पोस्ट की है, इसीलिए आपको बता रही हूँ। हैंडल इसके गर्म नहीं होते हैं, आप बड़े आराम से इसके हैंडल को पकड़ सकते हैं। तो चलिए अब इसका मेज़रमेंट चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें बॉक्स में था चौबीस सेंटीमीटर लिखा हुआ, तो ये मैंने इंची टेप से चेक किया है। ये देखिए, ये चौबीस सेंटीमीटर, चौबीस से पच्चीस सेंटीमीटर के बीच में ही आया है। एक बात बहुत ध्यान देने वाली है, जब भी आप इसे धोएं तो कढ़ाई पूरी तरह से ठंडी होनी चाहिए। आप इसको गरम-गरम कढ़ाई को कभी भी ना धोएं, इससे कढ़ाई ख़राब भी हो सकती है और आपका खाना जल सकता है। अब हम इसका वेट भी चेक कर लेते हैं। इसका वेट देखिए, बिना लिड के एक किलो तीन सौ चौदह ग्राम है, मतलब एक किलो तीन सौ ग्राम के लगभग। और मैं अगर इसका ढक्कन भी इसमें रख देती हूँ तो एक किलो सात सौ ग्राम के लगभग है। काफ़ी भारी कढ़ाई है, अच्छी कढ़ाई है। इसमें खाना इतनी जल्दी नहीं जलता है। जो नॉर्मल कढ़ाइयाँ आती हैं, जो ट्राई प्लाई नहीं होती हैं, उनमें खाना बहुत जल्दी जल जाता है। लेकिन अगर आप इसमें जो आँच है, गैस की आँच, वो लो टू मीडियम रखेंगे तो आपका खाना नहीं जलेगा, आपका खाना बिल्कुल ठीक रहेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। ये देखिए, मैं इसकी डेप्थ, अगर इसकी गहराई नाप रही हूँ तो वो ऑलमोस्ट दस सेंटीमीटर के अराउंड आती है। तो काफ़ी अच्छी इसकी जो गहराई है वो है। इसको फ़र्स्ट टाइम जब आप यूज़ करें तो हल्के से माइल्ड सोप में, गुनगुने पानी में धो के इसको अच्छे से फिर एक कपड़े से या टिश्यू पेपर से पोंछ लें। फिर इसमें हल्का सा ऑयल लगाएं, इसको हल्का सा, ज़्यादा नहीं, हल्का सा गर्म करें। उसके बाद इसको कहते हैं प्री सीजनिंग करना, और फिर उसको टिश्यू पेपर या किसी टावल से अच्छे से पोंछ लें और बस आपकी कढ़ाई जो है यूज़ करने के लिए रेडी है। उसके बाद आपको इसको सीज़न करने, ऑयल से सीज़न करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक ही बार सबसे फर्स्ट टाइम ही इसको सीज़न करने की ज़रूरत है और आपकी कढ़ाई यूज़ करने के लिए रेडी है।
We have to, we have to taken fifty, taken sharing your love.